कैसे हो मेरे प्यारे दोस्तों एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके अपने चैनल में जिसका नाम है इटिंग विथ राजपूद्स जैसे कि आपने देखा लास्ट एपिसोड में हमने आपको साउध गोवा के एक हिदन ब्लू लगून की सेर कराई उस ही के साथ साथ हमने और भी बहुत कुछ धमाल किया हम गए थे टियर जिन्दगी वाले शारुक खान और आलिया भट के साइकलिंग वाले रस्ते में और हमने काफी सारी रील्स भी बनाई जो के आप चेक आउट कर सकते हैं यहां पर हमारा इंस्टाग्राम आईडी है और अब हमें लगी थी भूक तो हम आए नन अदर देन दा एंग्री सर्दार में जी हां नथिंग लाइक देनेम सजेस्ट यहां पर कोई भी एंग्री नहीं है लेकिन सिर्फ एंग्री है तो यहां की स्पाइसेश था अमेजिंग स्पाइसी पंजावी फूड मिक्स्ड विक्स सूपर डिलिशन स्कॉक्टेज और मॉटेज्ट इस इस और फ्लेस तू ना अपने चार दिनो के गोडल के ट्रावल में हर रोज रात को यहां पर आके खाना क्या है ना सिर्फ अमेजिंग से स्टार्ट आपके और मॉटेल स्टाइस टाइक है लेकिन हमने लिटरलै यहां प Angry Sazar is one of the best rated restaurants in Anjuna, serving amazing juices, mocktails, cocktails, seafood, North Indian desi Chinese food, as well as Punjabi hot tadka food. This is a place to visit. We would rate its food a whopping 5 out of 5, the ambience 4 out of 5, the service 5 out of 5 again. And not enough, the next morning was holy and the restaurant manager had a super duper surprise set in for us. Let's watch it. Without whiskey. With whiskey, it's not whiskey. Like the people at Christmas at the end of the night. He said. He said. He said. What is this? Be good. Made to do? Yeah. He was Tanitho. He was waiting for a whole meal. He stayed. He was waiting for them. Go, go. Ah, exactly. For the first time, we have chosen a spot here. He had something like something here. I have searched the whole of Goa. I didn't find an elevator. You had to set up the line. I have to try and get those. सब्सक्राइब यह वह थे नहीं सो मच ने आठराश को जो सोड़तना है जोशी बाटरमेल अगर झालावैंस प्रवादीजी प्रखाँ क्या हुआँ कि अगर कि a pad worked तुर। ओकता रही जए जायजए किया अज explorante अब जब के हमने अमेजिंग जी गहोली भी खेल ली और एक fantastic delicious बिना भांग वाला थंडाई शॉट भी मार लिया था तो हम निकल पड़े और एक जगह एक्स्प्लोर करने जिसका नाम है the fountain has जी हाँ fountain has the capital of panjim's latin quarter is also known for its narrow lanes full of colored portuguese villas with balconies and red tile roofs basically अगर आपको अच्छे-चे photographs कीचने अपने instagram पे डालने के लिए तो ये जगह भाई साब आपके लिए ही बनी है रंग बिरंगी तरीके के घर और बढ़िया से maintain किये हुए उनके red tiles वाले roofs इस जगे को और भी ज्यादा amazing बना देते हैं अगर आपको हमारी तरह instagram पे photos पोस्ट करने का कीड़ा है तो आपको ये जगह जरूर जरूर विजिट करनी चाहिए ये जो आप chapel या church देख रहे हैं हमारे सामने उसे कहते है St. Sebastian's Chapel ये एक white wash chapel है जो के 1800 AD में बनाया गया था If you consider Goa to be a home to beautiful beaches, low-priced liquor shops then visiting Fontaine Haz will surely change your perspective The overall look and feel of this place strongly resembles to the Mediterranean city और जी हाँ दोस्तों ये Fontaine Haz जो है वो सिर्फे गली का नाम नहीं है यहाँ पे बहुत सारी चीज़े देखने और करने के लिए भी है जैसे के Chapel of St. Sebastian, Maruti Temple, Fonte Phonics, Fontanaz Festival, Old Portuguese Houses देखने लाइक है Cafes and Bakeries तो यहाँ भर-भर के है और जी हाँ गीता अजली गैलरी को मत भूलेगा जैसे के आपको पता ही है मुझे दो-दो मिनिट में भूक लग जाती है तो हम आये थे The Amazing Amazing Baker Street Goa जी हाँ, हमें यहाँ पर एक Amazing Surprise मिला यहाँ का खाना सूपर डिलिशिस था यह एक छोटा सा प्यारा सा ब्यूटिफुल चाफे है जो पोर्वोरिम में लोकेटेड है और इसे Establish किया गया था 2011 में बलकी मैने तो यह भी सुना है कि गोवा के लोग यह भी कहते हैं कि अगर आपको कोई बर्दे सेलिबरेशन करना हो तो केक डेफिनिटली बेकर स्ट्रीट से ही होना चाहिए पर आपको डोनट्स हर तरीके की सैंविचेज रोल्स रैप्स बर्गर्स पॉफ्स पेश्ट्रीज कुकीज और कॉफी भी ट्राइ करने मिलेगी और जी हाँ दोस्तों एक मस्ट्राइ आइटम है जो के है होट क्रॉस बंस आपको अगर याद होगा तो बच्पन में हमने एक पोयम पड़ी थी वन अ पैनी टू अ पैनी होट क्रॉस बंस तो ये ज़रूर ट्राइ कीजेगा हमने यहाँ पर लिया था कस्टर्ड फिल्ड डोनट आप इस कैफे में जैसे ही एंटर करोगे आपको एक मेस्मराइजिंग ब्रेड की खुश्बू आएगी अब मेरे जैसे ब्रेड लवर्स के लिए तो ये जन्नत है यहाँ का स्लो रीवर्ब वाला लाउंज म्यूजिक और इतने सारे प्लांट और हरियाली देखकर गाईज सीरियसली बड़ा ही अच्छा लगा ओवियसली हमने सिर्फ डोनट तो नहीं मंगाया होगा हमने और भी कुछ मगवाया था जो कि है ये मश्रूम इन चीज सैंडविच गाईज इसकी मश्रूम फिलिंग जो थी वो इतनी अमेजिंग और जूसी थी कि मैं क्या बता हूँ आप यहाँ पे देखी रहोंगे कि जूस उभर उभर के बाहरा रहा है गाईज जैसे कि आप जानते हो हर अच्छी चीज को एक ना एक दिन खतम होना पड़ता है तो येस ये हमारा आखरी दिन था गुवा में और हमने डिसाइड किया कि आखरी चीज हम करेंगे मैंबोज काफे जाकर मैंबोज और टीटोज गोवा के टॉप फाइफ क्लब्स में आते हैं यहाँ पर आपको कपल्ड एंट्री और स्टैग एंट्री देनी पड़ती है लड़कियों के लिए जहां तक मुझे पता है एंट्री फ्री है ये बहुत ही बुरी तरीके का भेदभाव हो रहा है तो जिया दोस्तों हमने बहुत सारा खाना काया और बहुत सारा डांस किया और हम आगे थे टु दे एंड ओफ आर गोवा ट्रिप इन 2021 थांक यू वन्स अगाइन गाइस पॉर वाचिंग दिस अमेजिंग गोवा सीवीज इन एक्सपीडिंस इंग गोवा लाइक वे डिडिए अगर आपको हमारे वीडियो अच्छे लगते हैं तो प्लीज हमें कमेंट सेक्शन में बताईए कि क्या अच्छा लगा अगर अच् अर बी दिल चस्प होने वाली है तो प्लीज से तुने एक वर मोर और सम्वीडियोस इन फूचर और प्लीज दो नर्ट फगे टो लाइक गोमेंट एंग अंटील एक्स्तां से यू बबबाई एंजोई